यस बैंक का गठनी देश को लूटने और डूबाने के लिए क्या गा था आपको मालूम में 2003 में नवंबर में यस बैंक का अस्तापना की गई और जन्वरी 2004 से ये अस्तितों में आया और 2020 में डूब गया तो इसको लाने वाले भी वही है जिनके राज में डूब रहा है आप ठीक बैंक डूब चरिश्तिपा देते खेल क्या है इसको समझना पड़ेगा यह जो पूरी परकिरिया इसको मुझे लगता है कि हम दूसरे तरीके से समझे भारत के लोगों को स्वपन दिखाया जाता है कि निजी करण बहुत अच्छे देश के फैद्यों लाप के लिए हो उन्हें आत्मत्या कर ली एक तो एरलाइन से रिटायर आदमी था लेकर के 90 लाख रपे दे उसके जमा उपचार के लिए पैसे नहीं मिल पाए उसको उसको जान जान गवानी पड़ी और अब यह सबैंक का मसला है इसको थोड़ा हो पीछी हम लेकर चलते हैं हमारे देश मे हाउसिंग शेक्टर में अमरपाली राजधानी दिली से जुड़ावा नुएडा का किस्सा है अमरपाली के 16 प्रोजक्त डूब गए उसने भारत के मकानों की चहात रखने वाले 52,000 लोगों से मकानों के फलैट के पैसे उसूले हमारे सेक्ड़ों गाउं के किसानों की जमी इने चीन कर सरकारी सहस्तानों सा मिल करके उनको भूमी हिंद बनाया और लेकिन वह 52,000 फलैट दे पाने में सफल नहीं रहा सवभाग्य की बात है कि हमारे देश में एक और व्यवस्ता है सुप्रीम कोट सुप्रीम कोट ने उस संजान लिया उस मसले पार और सरकार से कहा कि सरकार जुमाबरी ले और सरकारी सहस्तान आज उन 52,000 फलैटों के निर्मान करके उसके जो गराक हैं फलैट के खरीदार हैं उनको आपूर्टी कराने का काम करना है अगर निजी सहस्तान बहुत बढ़िया है तो आमरपाली डूबा क्यों और अगर सरकारी सहस्तान निकम में हैं तो सुप्रीम कोट ने सरकारी सहस्तान को फलैट बनाने का आदिश दिया क्यों येस बैंक को निजी बैंक को खोलने की अनमती क्यों तत्कालिन अटल विहारी बादपे की सरकार ने दी थी और आज जब वो मनमो सिंग जी सरकार भी बीच में पार्क कर चुकी है और अब जंदर मोदी की और दूसरे कारेकाल में एस बैंक दूप जाता है अब उसे कहा जा रहा है से स्टेट बैंक गोद लेगा यह बड़ा समझना पड़ेगा आपको भारत में भारत को लूटने के लिए भारत के सरकारी सांस्तानों को नीजी कंपनियों के हवाले करने वाले अब मतलब था जब हमारे देश में पहले से ही राष्टेकिर्ट बैंकों की एक बड़ी कतार है क्या जरूरत थी आपको यह बैंको लेसंस देनी की इसलिए मैं यह कहना चाहरा हूं मैं आपके सामने होर उधान देता हूं यह मसला इतना छोटा नहीं है हमारे देश में केवल बैंकों में लुटा जा रहा है नहствен के नाम पर लुटा जान आ शेक्षनद सास्ताओं के नाम पर कैसे लूटाजा रहा बताता हूं एक जलित मोहन की वाड़ी है 80,000 की फीज को बढ़ा कर 5,5 लाक रुपे किया नैनिताल हाई कोट की सिंगल बेंच ने 2018 में अक्टूबर में फैसला दिया और क्या कहा कि ये बढ़ीवी फीज गलत है गैर बाजीबे सुप्रीम कोट के आदेशों का उलंगन है कोई बढ़ीवी फीज जो आपने वसूली है वो वापस की जानी चाहिए रंबेश फोकरान निसंकर बाबा राम देव के कॉलेज के तरफ से नैनिताल हाई कोट में उस सिंगल बेंच की जज़ के फैसले को बचुनोती दी गई और डवल बेंच ने भी इनके खिलाफ फैसला दिया ये अक्टूबर का डेट है वो पहले आनकर हाईदान होंगे कंटेंप्ट फाइल की गई छात्रों की तरफ से दो मार्च को डाक्टर रमेश पोख्रयाल निसंग केंद्रिया मुंत्री का मेडिकल कॉलेज का प्रिंस्पल को कोट नैनिताल हाई कोट अरेस्ट कर देती है गिरपतार दो मार्च को और इस सर्थ पर बात क्या खेल हुआ यह इस्वर जानता है अदालत में बैठे जज जानते हैं उन्होंने कहा कि आपकी पिटेशन में कंटेंप्ट फाइल की गई पिटेशन में तुरूटी है बच्चों से गलती है वही कि साथ आठ बिद्यार्थियों के पक्ष में फैसले आये थे और किस इसी गलती पर गलती बता कर जिसमें प्रिंस्पिल को हाउस आयरेस्ट गिरतार किया वहां कोट के अंदर हर उसके बाद उन्हें की जो अब मानना याचिका थी वह खारिज कर दी जाती है हमारे देश के अदालती आदेश का पालन हमारे देश के केंद्रिया मंत्री रमेश पोख्रियाल निशंक का कॉलेज भी नहीं करता है हमारे देश के कानून के पालन हमारे देश में बरस्टाचार के खिलाब सलवार में भागने वाला सलवारी बाबा राम देव का कॉलेज भी नहीं करता है और हमारे देश के जो तोर तरीके हैं जो लोकतांतिक तरीके हैं उनका पालन ये संगी सरकार भी नहीं करती है हमारे देश के अंदर बैंकों का नीजी बैंकों का खोलने का मामला हो नीजी शिक्छन सांस्तानों का मामला हो और देश के तमाम सरकारी सांस्तानों को नीजी कंपनियों का बेशने का मामला हो यह सारा का सारा कारे करम और सारी कारवाई तब ही जादा होती है जब संग की सरकार सत्था में पहुंचती है यह देखकर उठा इतियास आप उठा कर देखिए इसलिए मैं यह कहना चाह रहा हूँ भारत को लूटने के लिए भारत बाश्यों को जिन बच्चों के जो बच्चे वहां इसकूलों में फीस भर रहे हैं अश्ची वह वह मे देश के किसान मजदूरों के बच्चे हैं अदिबाशी दलित मचवारों के बच्चे हैं गूमीहीनों के । वो इनके नीजी सास्तानों में पड़ रहे हैं और आप समझ लो कि आदालत के आदेश का पालन भी केंद्रियम मंत्री नहीं करता हो तो हमको सोचना पड़ेगा मैं इसलिए हैं आप लोग जो अभी बात कर रहें कि जब यस बैंक को जाच ही होनी चाहिए वो कौन सी ब्यवस्ता थी हमारे देश में पहले ही अंबार लगा हुए बैंकों का यस बैंक को खोने की अनुमती क्यों दी गई वो कौन तंतर था जो नीजी बैंकों को खुलवा करके देश को लूटने लूटवाने का सडिंतर कर रहा था और जब जेश वाशी आपको शिरफ नकेवल खाता धारी बरबाद होगा यस बैंक की कतार में लग गए आपको मालूम है कि नहीं यस बैंक के शेर बाजार में 85 फीजदी कीमत गिर जाने से जिन लोग अलग से निवे सकते उनकी भी अर्थ व्यवस्ता डामा डोलू चुकी है नरेंद्र मोजी का अर्थ ग्यान तो बहुत जबर्दस्त है नरेंद्र मोजी के सक्ता में आने के बाद हमारे देश की रुपए की कीमत 22 फीजदी गिर चुकी है क्या क्या नहीं गिर रहा है हमारे देश की विकासदर देट पॉइंट पर आ चुकी है हमारे देश की रु जिन्दा जलाये गई लोग मैंने देखा किस तरीके से चुन चुन कर मस्जिदों को और खास करके मुसलमानों की संपतियों को जलाया गया ये भी हमने देखा हमारे राजधानी दिल्ली में भी गमगार जमना तहजी भी खत्म की जा रही है क्या बच रहा है देश के अंदर ब बेतर नहीं मिल पा रहा है और सबसे बड़ी बात यह है कि बेरोजगार भी आत्मध्या कर रहे वह शिल्चिला नहीं रुक पा रहा है और शीमा पर भी चीन में कबजा कर लिया और अब तो एक हो रिष्थिती आ गही है हम तो यह कहते हैं चीन से इंपोर्ट करके कोरोना व पहुंचना चाहिए लेकिन मुझे लगता है कि कोरोना के साथ साथ रोक के साथ साथ अभी तो पिछकारी और गुलाल आया है उसके साथ कोरोना अगर बाद में चीन से फिर हम कोरोना के उप्चार की दवा भी लेने वाले हैं देश वहां जा रहा है सर अभी खबरे आ रही है कि जब येस बैंक पर प्रति बंद लगा तो आपके के लिए जान लखो सर्जों येस बैंक में उससे एक दिन ही पहले पहले से भारत के अंदर ये कहा गिया है जब नोट बंदी का मसला उठाया गया तो कहा गिया कि कालाधन आएगा लेकिन बैंकों की कतार में 140 ज्यादा लोगों की जिनकी जाने गई उनमें एक भी धन्वान आदमी ने गया मरने वाले सब्स ज्यादा संख्या हमारे देश के गरिबों की थी और अभी य है इस बैंक से दूबा इसमें वहीं जो बड़े लोग है जो दूबाने वाले क्यों निकाला गुजरात हर गोटाला गुजरा से क्यों होता है किसा कैसे कैसे जुटाना डुबाना है इसकी पटकता रंगा बिल्ला जो दो गुज Chi . सबया और दूसरे तरह आप कहा है आप गुकी अज किरत्य तो एक राश्ट ग्रत्य जिल्ट कम करी heps निजी बैंक को छोणने की अनमती आपको किसले ने दीठी इस सवाल झाल झाल